ये पूरा का पूरा पोर्शन जो है ये Compressor है, ये स्क्रू टाइप Compressor है। और ये जो हिस्सा है, ये जो पार्ट्स है, ये हमारा evaporator है, नीचे आपका condenser है। और ये दोस्तों, मेरा नाम सुब्रत मिश्रा, मैं एच वी सी टेक्नीशियन के रूप में कार्यरत हूँ। मुझे इस लाइन में छः से सात साल के एक्सपीरियंस और आज कुछ कुछ उस एक्सपीरियंस के साथ कुछ चीज़ें आपको मैं शेयर करना चाहूँगा। हमारी Chiller मशीन के ओवरऑल व्यू और इसके सेफ्टी के बारे में कुछ आपको मैं बताने की कोशिश करूँगा। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं, ये हमारा ब्लू स्टार का स्क्रू Chiller प्लांट है। तो इसका जो सबसे मेन मेन जो पार्ट्स होते हैं, मैं कुछ पार्ट्स आपको दिखाना चाहूँगा। जैसे कि आप दोस्तों ये देख पा रहे होंगे, ये इसका कंट्रोलिंग पैनल है और ये डिस्प्ले है। जो भी मशीन के रिलेटेड हमें पैरामीटर्स, सेफ्टीज़, सारे चीज़ें हम इस डिस्प्ले के ज़रिए से मॉनिटर कर सकते हैं। <clears throat> उसके बाद दोस्तों जैसे आप ऊपर देख पा रहे हैं, ये पूरा का पूरा पोर्शन जो है ये Compressor है, ये स्क्रू टाइप Compressor है। और ये जो हिस्सा है, ये जो पार्ट्स है, ये हमारा evaporator है, नीचे आपका condenser है। और ये दोस्तों देख पा रहे होंगे, ये हमारा एक्सपेंशन वाल लगा हुआ है। और दोस्तों ये हमारे प्रेशर गेज है, टेम्परेचर गेज है, ये फ्लो स्विच है। ऐसे इन और आउट के condenser और Chiller के समय मिलेंगे। और ये बैलेंसिंग वाल भी हैं और मोटराइज्ड वाल भी हैं और बटरफ्लाई वाल भी हैं। तो दोस्तों अगर हम इधर भी आपको दिखाना चाहूँगा दोस्तों, ये हमारा ऑयल टैंक है। इसमें ऑयल गर्म हो के Compressor में लुब्रिकेशन के लिए आ जाता है। किसी किसी मशीन में Compressor के नीचे भी टैंक होती हैं, किसी में साइड में भी ये दे दी जाती हैं। तो दोस्तों ये है मशीन के ओवरऑल एक व्यू है। तो अब हम मशीन की स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग और इसकी सेफ्टी के बारे में बताने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे मशीन चलाने से पहले जो हमारी सेफ्टी है वो क्या है और हमें किस किस चीज़ को ध्यान रखना पड़ेगा। सबसे पहले दोस्तों हम मशीन में सबसे पहले वोल्टेज का चेक करेंगे। वोल्टेज के बाद हमारा वोल्टेज प्रॉपर आ रहा है, उसके बाद हम मशीन में आके ऑयल का टेम्परेचर चेक करेंगे। दोस्तों ये बहुत ही बड़ा सेफ्टी होता है ऑयल टेम्परेचर, यानी <clears throat> जो ऑयल Compressor में है उसका टेम्परेचर क्या है और वो कितना होना चाहिए। सबसे पहले हम इस डिस्प्ले में आके ऐसे निकलते दोस्तों, ये जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे 88 फ़ारेनहाइट में है, तो उसको आप अगर डिग्री में कन्वर्ट करेंगे तो समथिंग थर्टी डिग्री के आसपास ये आ जाएगा। तो ये हम इसको 80 से नीचे नहीं आने देते, ये इसकी पैरामीटर्स हैं, हम 80 फ़ारेनहाइट तक रखते हैं। अगर उससे नीचे आता है तो देन हम चेक करते हैं कि हमारा हीटर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। <clears throat> तो दोस्तों ऑयल टेम्परेचर देखने के बाद हम मशीन को जो भी स्टैंडर्ड प्रोसेस उस हिसाब से मशीन को हम स्टार्ट देंगे। अभी ये मशीन फ़िलहाल इस टाइम पे ऑफ पोजीशन में है। तो स्टार्ट होने के बाद में जो है दोस्तों, जो इसके मेन सेफ्टी होती है वो एलपी और एसपी होती हैं, यानी लो प्रेशर और हाई प्रेशर। और वो किस कंडीशन में हाई प्रेशर होता है, किन किस कंडीशन में लो प्रेशर होता है, और अगर ऐसे कोई एरर आता है डिस्प्ले में आपको दिख जाएगा तो उसके अगेंस्ट आप क्या प्रिकॉशन लेते हैं और क्या-क्या चीज़ें हमें नॉर्मली जो है हम चेक कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मशीन रनिंग कंडीशन में अगर आपका हाई प्रेशर का इशू आया, हाई प्रेशर का आपका जो है एरर आता है, तो सबसे पहले दोस्तों आपको जो condenser वाटर है, जैसे ये condenser साइड है नीचे, इसका जो वाटर है उसका टेम्परेचर और उसका जो आउट टेम्परेचर और हमारे जो condenser वाटर के जो पंप्स है और Cooling tower है, ये जितने भी condenser के साइकिल के रिलेटेड जो भी components है उनको एक बार प्रॉपर हमें चेक करनी पड़ती है। क्योंकि मेनली क्या होता है, जब condenser वाटर की टेम्परेचर हाई होता है या जो पानी हमारा Cooling tower से आ रहा है मशीन के लिए, उस पानी का टेम्परेचर अगर ज़्यादा रहता है तो हमारा जो है डिस्चार्ज प्रेशर जो है बढ़ता है। तो उस कारण क्या है कि जब जैसे जैसे हमारा डिस्चार्ज प्रेशर बढ़ेगा, यानी मतलब पानी का टेम्परेचर बढ़ेगा, तो वैसे वैसे हमारा डिस्चार्ज प्रेशर भी बढ़ेगा। तो इसका भी एक लिमिट है कि उस लिमिट में जाके जो है डिस्चार्ज प्रेशर जो है वो हाई का अलार्म आएगा। जैसे ये स्क्रू Chiller है और इसमें आर वन थर्टी फाइव ए का रेफ्रिजरेंट है, तो नॉर्मली इसको हम वन थर्टी से one forty five P S I तक की लिमिट में डिस्चार्ज प्रेशर नॉर्मली कंडीशंस होती हैं इसकी। वन फोर्टी फाइव से अगर ज़्यादा जाता है तो इसको हाई में माना जाएगा और वन सिक्सटी में हमारा सेट है, वन सिक्सटी में अगर जाता है प्रेशर तो मशीन जो है वो अनलोड होकर ट्रिप हो जाएगा। तो दोस्तों ये तो हो गया आपका हाई प्रेशर का। हम्म, हाई प्रेशर में दोस्तों आपको क्लियर हो गया होगा कि क्या क्या इक्विपमेंट्स आपको चेक करने होती हैं। हाई प्रेशर में आपको पंप से चल रहा है कि नहीं चल रहा, जितना चलना चाहिए उतना चल रहा है कि नहीं चल रहा, Cooling tower में पानी तो कम नहीं है और Cooling tower का सिटी फैन ऑन होना चाहिए। ये सब कंडीशंस जो है आपको वेरीफाई कर लेना चाहिए। उसके बाद भी अगर आपका सारे सिस्टम ठीक है और फिर भी हाई अलार्म आ रहा है, देन फिर क्या होता है कि डिस्केलिंग का प्रक्रिया स्टार्ट हो जाती है। जो भी कचरा वगैरह हमारा condenser वाटर में आता है वो आके ये आपका जो Condenser ट्यूब्स होती हैं इसके अंदर दोस्तों, इस ट्यूब्स में जो है वो डस्ट पार्टिकल्स जो है वो जम जाते हैं, जिस कारण से ट्यूब्स जो है ब्लॉकेज हो जाते हैं और उसमें प्रॉपर पानी जो है वो पास नहीं हो पाता। तो उस कंडीशन में हमें Condenser की डिस्केलिंग करनी पड़ती है और डिस्केलिंग के बाद जो है ये जो प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट हो जाती है। तो दोस्तों ये हमारे हाई प्रेशर के सेफ्टी इस बारे में थी और अब हम जानते हैं लो प्रेशर की। तो दोस्तों लो प्रेशर जो है वो हमेशा यहाँ पे आपको डिस्प्ले में जैसे आप देख पा रहे हो सेक्शन टेम्परेचर, डिस्चार्ज टेम्परेचर, उसके नीचे जस्ट आपको दिख जाएगा प्रेशर। तो दोस्तों जो लो प्रेशर होती हैं वो उस कंडीशंस में होती हैं, या तो हमारी गैस लॉस हो, कहीं से मशीन में लीकेज के माध्यम से और उसके ज़रिए हमारी गैस लॉस हो गया, उस कंडीशन में जो है लो प्रेशर की जो है सेफ्टी आती है। तो दोस्तों उसमें क्या है कि लो प्रेशर आती है तो हम मशीन को नहीं चलाना चाहिए, क्योंकि उसमें Compressor जो है Compressor डैमेज होने का ख़तरा रहता है। जैसे लो प्रेशर होता है तो लो टेम्परेचर भी हो जाएगा और जो सेक्शन प्रेशर है हमारा और सेक्शन टेम्परेचर है वो 40 से 41 डिग्री से नीचे आ जाएगा। तो Compressor में क्या है दोस्तों, लिक्विड चली जाएगी रेफ्रिजरेंट की। तो जब लिक्विड जाएगी तो Compressor के अंदर जो हमारी लुब्रिकेशन के लिए जो ऑयल हैं उसमें मिक्स हो जाएगी, तो ऑयल की जो थिकनेस है वो कम हो जाएगी। तो Compressor के अंदर जो मूवेबल पार्ट्स हैं वो सही से लुब्रिकेशन नहीं हो पाएंगे, जिस कारण से वो एक दूसरे से टच हो के चलते हैं, तो वो गर्म होने के बाद Compressor में ख़राबी आने की चांसेस रहता है। तो और दोस्तों हाई प्रेशर में सबसे एक बहुत ही महत्वपूर्ण components मशीन के हर मशीन के अंदर होती हैं। जैसे मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये Condenser लाइन में ही होगी, Condenser में ही ये वाल आप देख पा रहे हैं। ये क्या होगा, जब हमारा हाई प्रेशर बहुत ही ज़्यादा हाई हो जाएगा तो ये जो है ये वाल जो है ये pressure high pressure release valve बोलते हैं इसे। ये क्या है कि यहाँ से प्रेशर को ऑटोमेटिकली रिलीज कर देगा, ये कैप जो है फट जाएगा और प्रेशर रिलीज हो जाएगा। उसमें क्या है कि Compressor को ख़तरा कम होगा, Compressor फटने का ख़तरा जो है वो नहीं होगा। ये इसके लिए ये होता है और ये Condenser में भी होता है और डिस्चार्ज लाइन में भी होता है। तो दोस्तों ये आप देख पा रहे होंगे हमारे जो डिस्चार्ज लाइन है इसमें भी एक वाल होता है और Condenser में भी होता है। दोस्तों इसके बाद जो और सेफ्टी हैं उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तीसरा जो है हमारा फ्लो स्विच, जैसे आप देख पा रहे होंगे ये फ्लो स्विच है, ये Condenser लाइन में भी होता है और Chiller लाइन में भी होता है और Condenser में भी होता है। ये मेनली इसका यूज़ जो हम लेते हैं इंश्योर करने के लिए कि मशीन चलने से पहले हमारा पंप तो बंद नहीं है। ये उसका जो है ये उसी रूप से काम करता है, ये फ्लो के लिए होता है मेनली। अगर हम पंप नहीं चलाएंगे, इनकेस हमारा कोई पंप चलते में ट्रिप हो जाता है या पंप नहीं चलता है, जो फ्लो नहीं आएगा वाटर फ्लो, तो ये वाटर फ्लो के आधार पर काम करता है। जैसे फ्लो आएगा तो ये फ्लो आने के बाद ये ऑन हो जाएगा, तो कमांड देगा मशीन को, मशीन हमारी स्टार्ट हो जाएगी, नहीं अदरवाइज मशीन स्टार्ट नहीं होगी। दोनों लगते हैं, condenser में भी और Chiller में भी सेम उस तरह से काम करते हैं, फ्लो के फ्लो के हिसाब से। अगर फ्लो है तो ये ऑन होंगे, नहीं तो नहीं होंगे। तो ये भी एक सेफ्टी है मशीन का। तो अब दोस्तों हम मशीन के कुछ पैरामीटर्स के बारे में जानेंगे और condenser और Chiller वाटर डेल्टा टी कितना होना चाहिए हमारा, वो उसके बारे में जानेंगे। जैसे दोस्तों आप यहाँ डिस्प्ले में दिखाना चाहूँगा, जैसे दोस्तों ये अभी मशीन बंद है तो डेल्टा टी ज़ीरो है। डेल्टा टी उसको कहते हैं दोस्तों जो लिविंग और एंटरिंग, बंद हो गया क्या, लिविंग और एंटरिंग के जो हमारा डिफरेंस होती है टेम्परेचर की, उसको हम डेल्टा टी कहते हैं। तो दोस्तों अभी मशीन बंद है तो हमारा ज़ीरो है। जैसे हम मशीन चालू करेंगे, जो हमारा आउट Chilled वाटर का आउट टेम्परेचर है, सपोज दैट आउट टेम्परेचर हमारा 10 डिग्री चल रहा है, सपोज दैट उदाहरण के स्वरूप अगर हमारा मशीन से आउट 10 डिग्री चल रहा है, तो जो एच से हमारा रिटर्न वाटर आ रहा है Chilled वाटर एच के थ्रू, उसके जो गैप है उसको हम डेल्टा टी कहते हैं। उसका गैप 4 से 5 डिग्री ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए। उससे अगर ज़्यादा हो रहा है, अगर डेल्टा टी ज़्यादा बढ़ रहा है, तो फिर उस हिसाब से हमें चेक करना पड़ता है मशीन में क्या प्रॉब्लम है और कूलिंग जो है वो क्या दिक्कत है जो जिसमें कूलिंग की आ, कूलिंग कम हो रही है। तो इस हिसाब से दोस्तों condenser का भी डेल्टा टी होता है। Condenser का भी 3 से 4 लेके हम चलते हैं डेल्टा टी। अगर condenser में डेल्टा टी बढ़ता है तो हमें Cooling tower चेक करना पड़ता है कि Cooling tower में क्या इशू है, फ़ैन तो सही है कि नहीं है, पानी सही है ठीक है कि नहीं है, और जो फील्स वगैरह होती है वो चोक तो नहीं है। ये सब माइनर चीज़ें जो है चेक करना पड़ता है। उसके बाद जो है हमारा डेल्टा टी ठीक हो जाता है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट कर देना, लाइक कर देना। अगर कोई कन्फ्यूजन हो और कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करिएगा, आपकी हर क्वेश्चन का आंसर दे दी जाएगी। नमस्कार।